मारवन, MediaTek का Helio P25 कॉक्क टॉक्टो को प्रोसेसर इस फोन में देखने को मिलता है, यह 16-0-meter-based technology पर पेस्ट है, लेकिन यह MediaTek का प्रोसेसर है, तो इसको हमें तर्स नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इस क्यों पर software updates कम आती है, और हम दो सुना है कि MediaTek के प्रोसेसर काफी ज्याद अगर मैं Helio P25 के थोड़े cons के बाहरें बात करूँ तो यह ज्यादा future proof नहीं है, मतलब इसके अंदर आपको कम updates देखने को मिलेंगी, यानिकि जो future version of android आएंगे, उनको यह कम support करेगी, और custom ROMS का भी support इस smartphone आपको काफी कम देखने को मिलेगा, अगर मैं long term use के बात करूँ त मिलता है, इसके अंदर आपको 13MP का main camera मिलता है, और 5MP का camera मिलता है, जो की secondary camera है, और depth sensor के साथ आता है, यानि की secondary camera का use करके background blur और boke वाली images को ले सकते हैं, कुछ समय पहले Lenovo ने अपना Lenovo Kate smartphone इंडिया में announce किया था, लेकिन उस smartphone के जो performance थी camera performance वो उतनी अच्छी नहीं थी, मत इस price budget में, अगर मैं camera performance की बात करूं, तो Honor 6X भी dual camera के साथ आता है, और वो काफी अची camera performance को provide करता है, नंबर 3. पर आता है, इसके आपको front facing की तरफ 8MP का selfie camera मिलता है, जो की मिलता है F2.0 के अपरचट के साथ, और इसके अंदर selfie flash में, या फिर, जो Lenovo कह रहे है, या पार्ट 1.1 Nogget देखने को बलता है, इसका मतलब है कि इसकी performance काफी अच्छी रहेगी, और इसके अंदर जो updates आएंगे, तो वो भी जल्दी आ सकते है, लेकिन इसके अंदर media tech का helio P25 दिया है, तो updates को आने में समय लग सकता है, यानि की future में आपको इसके updates कम देखने को मिलेंगी, औ और ज्यादा लंबे समय तक ये phone update नहीं ले पाएगा, क्योंकि इसके अंदर media tech का processor लगा हुआ है, इसके अंदर आपको dedicated micro SD card का slot देखने को मिलता है, जो कि बहुत अच्छी बात है, इसका मतलब ही है कि इसके अंदर आप 2 SIM card का use कर सकते हैं, और micro SD card का भी use कर सकते हैं, यान अच्छी बात, इसके अंदर को corning gorilla glass screen मिल रहा है, और एक 5.2 inch की screen मिल रही है, ना कि 5.5 inch की, अगर आप कोई छोटा phone चाहते थे, जिसे आप एक हाथ से use कर सके, तो ये phone आपके लिए हो सकता है, लेकिन आप एक बड़ा phone चाहते है, 5.5 inch का, तो शायद ये phone आपके लिए न normal charging के थे, अगर fast charging अगर इस phone में आ जाता है, तो कमाली हो जाता है, number 9, इसके अंदर RAM और storage की बात करें तो इसके अंदर आपको 3GB की RAM और 32GB की storage देखने को मिलती है, और storage को बढ़ा सकते तो कोई problem नहीं है, लेकिन अगर RAM अगर इस phone के अंदर 4GB हो जाती ना, तो ये phone थोड 999 और ये flip card पे exclusively मिलेगा, तो अगर आप इस phone को खरीदना चाहते हैं, बिल्कुल interested है, तो इसे आप जाके flip card से खरीज सकते हैं, ये बिना किसी flash sale वगरा के मिलेगा, तो अगर आपको Xiaomi का phone पसंद नहीं आता है, और Xiaomi की flash sale आपको पसंद नहीं है, तो आप इस phone के ऊपर एक बार को जा सकते हैं, लेकिन अगर मैं अपने opinion बताऊं तो ये phone उतना अच्छा नहीं है, इसकी जगे मैं को Redmi Note 4 अच्छा लगा है, और Redmi Note 4 का मैं मान सकता हूं कि camera उतना अच्छा नहीं है, और अगर आप अपना बजट 15,000 तक ले जाते हैं, तो Xiaomi का even काफी अच्छा हो सकता लेकिन वो सारे flash sale में मिलते हैं, अगर आप flash sale का जंचट नहीं चाते तो ये phone आप के लिए हो सकता है, यानि के लिए nookka key 8 plus आप बिल्कुई